नमस्कार दोस्तों, मैं हूं amber sharma और आज आपके साथ फिर उपस्थित हैं Dastaan Season 2 में एक और नई कहानी लेके। आज की जो कहानी है वो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इसमें इंडियन माफिया का रोल है, प्लस आईएसआई की का एक हिस्सा इसमें आपको पता चलेगा। और nepal में ये किस्सा हुआ था, nepal में ये मर्डर हुआ था और बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। कहानी शुरू करने से पहले मैं आपसे एक निवेदन करना चाहता हूँ कि कोरोना का कहर इस समय चल रहा है, तो आप अपने घर में रहें ज़्यादा से ज़्यादा, और दूसरे जो लोग हैं जो आप नीडी हैं, जिनको आप लोगों की सहायता है, जहाँ पे सरकार की सहायता नहीं पहुँच पा रही है एकदम से, आप उनको बिस्किट या कुछ फल या कुछ खाने में दें जिनसे उनको जो है उनकी बॉडी जो है वर्क करे, उनके एनर्जी बॉडी में बनी रहे। और आप ये करते हुए, ये समाज का काम करते हुए इसकी फ़ोटो या वीडियो आप हमें भेजिए, हम उसको अपनी नेक्स्ट स्टोरी में ज़रूर चलाएंगे और साथ ही साथ कम्युनिटी सेक्शन में हम उस फ़ोटो को पोस्ट ज़रूर करेंगे। तो मेरा आपसे निवेदन है कि इस महामारी से लड़ने के लिए आपको और हमको सबको जो है एक साथ एकजुट होना पड़ेगा, तभी हम इस बीमारी को हरा पाएंगे और आगे बढ़ पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। आज की कहानी जैसे मैंने बताया कि nepal में घटित हुई थी और nepal के बहुत ही बड़े बिजनेस टाइकून की है, यानी कि मीडिया मुगल की है। और इसमें आईएसआई का भी बहुत बड़ा इन्वॉल्वमेंट है इस कहानी में, और दूसरी तरफ इंडियन माफिया का भी इन्वॉल्वमेंट है। मैं बात कर रहा हूँ jamim shah की। jamim shah जो कि nepal का मीडिया मुगल, उसका अपना एक न्यूज़पेपर होता था और एक टीवी चैनल होता था। तो jamim shah की लाइफ के ऊपर हम किसी और दिन डिटेल में एक पूरा एपिसोड करेंगे, लेकिन आज का जो एपिसोड है वो उसके मर्डर का है। ज-, jamim shah जो है एक तरीके से जब उसका करियर शुरू हुआ, थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। तो jamim shah जो है वो जो उसकी रूट्स हैं वो कश्मीरी रूट्स हैं, वो kashmir का रहने वाला है और माइग्रेट हुए थे उसकी फैमिली जो है आ, nepal में। jamim shah ने जो अपना क्रिमिनल करियर शुरू किया वो स्मगलिंग से शुरू किया, खासकर स्मगलिंग गोल्ड की। और उसके बाद उसने जो है बिजनेस शुरू किया। बिजनेस उसने किया आपका टीवी नेटवर्क, कसिनोज nepal में, प्लस एक होटल होता था nepal में, होटल हयात, उसमें उसकी पार्टनरशिप होती थी। लेकिन जो उसका मेन बिजनेस था वो था fake currency. Fake currency वो भी इंडियन fake currency नाइन्टीज़ में, नाइन्टीज़ और टू थाउजेंड में, जब तक इसका मर्डर नहीं हुआ था। तो ये fake currency का बिजनेस करता था। अब fake currency इसके पास कहाँ से आती थी? तो fake currency जो है इसको आईएसआई यूज़ करती थी इंडिया में इन्फिल्ट्रेट करने के लिए करेंसीज को। और नाइन्टीज़ में अच्छे से मुझे याद है कि बहुत खेप पकड़ी जाती थी नकली 500 के नोटों की। जब उस टाइम पे नाइन्टीज़ में 500 का जो नोट होता था वो हरे रंग का होता था। बाद में जाके 2003 में के आसपास है उसको येलोइश कलर का किया गया। तो पहले जो थी हरे रंग का एक 500 का नोट आता था, वो उसका जो है fake currency वो पूरी की पूरी आईएसआई जो है अपने कंट्री में छापती थी और nepal के रास्ते जो है इंडिया भेजा करती थी। और जो मेन पर्सन होता था इनको हैंडल करने वाला वो होता था jamim shah. मैं इसमें एक बात बताता हूँ आपको कि jamim shah जो है fake currency का जो बिजनेस करता था वो गुरंग नाम से करता था। गुरंग उसका एक क्रिमिनल नेम था जिसमें वो जाना जाता था कि गुरंग नाम का एक व्यक्ति है जो fake currency करता है। और शुरू में तो pakistan ने यानी कि आईएसआई ने जो है जो fake currency है वो pakistan में छपवाता था, लेकिन उसके बाद जो है इन्होंने pakistan का से बेस बदल के हांगकांग में शुरू किया था। हांगकांग में जो है fake currency शुरू हुई थी छपनी, क्योंकि हांगकांग भी एक माफिया लैंड कहा जाता है शुरू से, बहुत सारे माफियाज का हेवन है और बहुत कुछ वहाँ पे होता है। तो fake currency कैसे छपती है, दुनिया में बेस्ट लोकेशंस क्या-क्या रही fake currency की, इस पे हम डिटेल एपिसोड Dastaan Season 2 में करेंगे। अब ये बात होती है कि ये जब ये इंडियन इकोनॉमी को एक तरीके से नकली नोटों से आप ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं तो बहुत सारे दुश्मन बन जाते हैं। आईएसआई तो इंडिया की इकोनॉमी शुरू से ही ख़राब करना चाहता था, चाहे वो fake currency कह लीजिए या फिर बॉम्ब ब्लास्ट कह लीजिए, किसी भी तरीके से वो इंडियन इकोनॉमी को या इंडिया को अनस्टेबल करना चाहता था। और nepal जो लैंड है वो बहुत ही आईएसआई के लिए और क्रिमिनल के लिए बहुत ही हेल्पफुल रही इंडिया में अनस्टेबल करने के लिए। तो उसमें से एक इनका मौदा था jamim shah. अब आते हैं बात कि इसकी, इसको इंडियन माफिया या इंडियन एजेंसीज क्यों ख़त्म करना चाहती थी, क्योंकि बहुत सारी न्यूज़ आई थी कि इंडियन एजेंसीज जो हैं इसको ख़त्म करना चाहती थी। कुछ लोग कहते हैं कि माफिया ख़त्म करना चाहते थे। दुनिया की कोई सी भी एजेंसी हो वो कहीं ना कहीं क्रिमिनल्स को यूज़ करती है, चाहे आईएसआई हो, आईएसआई भी अपना नेटवर्क फैलाने के लिए क्रिमिनल्स को यूज़ करती है। आ, दुनिया की चाहे मोसाद हो गई या एफबीआई हो गई, सीआईए हो गई, उन्हें दूसरे कंट्री में कोई कांड कराना है तो वो अपनी सेना नहीं भेजेंगे, क्रिमिनल्स को यूज़ करेंगे। तो ऐसा ही किस्सा इसमें होता है। अब आते हैं बात कि इसमें मास्टर प्लानिंग किसने की थी jamim shah को ख़त्म करने की। तो jamim shah को ख़त्म करने में जिसका हाथ था वो था babloo srivastava.
babloo srivastava को अप्रोच किया गया। अब ये किसने अप्रोच किया ये नहीं मालूम, लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि एजेंसीज ने अप्रोच किया, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं आ, दूसरे माफियाज ने अप्रोच किया, क्योंकि jamim shah बहुत बड़ा हो गया था और दूसरे माफियाज के लिए थ्रेट हो गया था, उनका बिजनेस ख़राब होने लगा था, तो इस वजह से जो है दूसरे माफियाज ने babloo srivastava को अप्रोच किया। कुछ लोग ये कहते हैं कि बबलू का अपना वर्चस्व nepal में था, क्योंकि बबलू जो श्रीवास्तव खुद नेपाली सिटीज़न बना, क्योंकि फर्स्ट एपिसोड जो मैंने इससे पहले एक और किया था मिर्ज़ा दिलशाद बेग के ऊपर, उस पर मैंने काफ़ी डिटेल्स babloo srivastava की सिटीज़नशिप पे दी थी। तो इस वजह से बबलू का वर्चस्व की वजह से बबलू ने जो है, babloo srivastava ने जो है jamim shah का कत्ल करने की सोची। तो ये बहुत सारी सारी थ्योरीज है, लेकिन अब babloo srivastava इसमें इन्वॉल्व कैसे हो रहा है कि जब babloo srivastava को एक पुरानी फ़ोटो भेजी जाती है, वो फोटो ये कह के भेजी जाती है कि ये जो व्यक्ति है ये fake currency का काम करता है और इसका नाम है गुरंग। अब babloo srivastava जो है वो फोटो देखता है और ये कहता है कि ये व्यक्ति जो गुरंग है ये तो jamim shah है, जो fake currency वाला है वो व्यक्ति है। तो babloo शाह श्रीवास्तव जो है उस पुरानी फोटो को कंफर्म करने के लिए उसके कजिन से टच में आता है और उसके jamim shah के अंकल से टच में आता है। jamim shah के जो अंकल का नाम रहा वो नसीम शाह रहा, और फिर और इसके कजिन्स रहे jamim shah के फ़हीम शाह और सलीम शाह, और सलीम शाह का एक बेटा है ताहिर शाह। ताहिर शाह जो है वो बहुत ही Most Wanted है इस समय इंडिया में, और रेड कॉर्नर नोटिस उसके खिलाफ दिया गया हुआ है। babloo srivastava jamim shah को तब से जानता था जब से babloo srivastava nepal में था, और जब वो पुरानी फ़ोटो जो है इसके कजिन्स को और अंकल को दिखाई जाती है तो ये सब लोग कंफर्म करते हैं कि हाँ ये जो है जो गुरंग नाम का व्यक्ति है वो जो है वो jamim shah ही है, जो fake currency का बिजनेस कर रहा है आईएसआई के कहने पे गुरंग नाम से। अब बबलू इसके बारे में, jamim shah के बारे में और डिटेल्स निकालना शुरू करता है कि वो कहाँ का रहने वाला है और किस तरीके से ऑपरेट करता है। तो जो jamim shah का जो घर था वो एम्बेसी वाली एरिया में था Kathmandu में, जो कि बहुत ही हाईली सिक्योर्टेड एरिया है। जैसे इंडिया में दिल्ली में चाणक्यपुरी एक जगह है जहाँ पे ज़्यादातर सारी एम्बेसीज हैं और बहुत हाईली प्रोटेक्टेड एरिया है, वैसे ही Kathmandu में जो एम्बेसी एरिया है वो है कमल पोखरी। तो कमल पोखरी एरिया में jamim shah का घर था और उसके घर के पीछे एक हॉस्पिटल था पाँच सात मंजिल का, यानी कि पाँच से सात मंजिल का एक हॉस्पिटल था जो बिल्कुल उसके घर के पीछे था। अब जो इसका घर था वो बहुत ही highly tight tight security area में था। एकदम से आप किसी को भेज नहीं सकते हैं और किसी का भी एग्जीक्यूशन करने के लिए आप जो हैं उसकी पूरी डिटेल निकालते हैं, उसका मूवमेंट क्या है, उसकी डे, डे लाइफ क्या है। तो जो jamim shah था वो घर से ही ज़्यादातर ऑपरेट करता था और बहुत कम घर से निकला करता था। तो बबलू उसके घर पे नज़र रखने के लिए एक और तरीका निकालता है। अब आप इसमें ये जानने का प्रयास करिए कि ये लोग कितने दिमाग लगाते हैं क्रिमिनल्स जो हैं किसी का कत्ल करने के लिए या किसी से बदला लेने के लिए। ऐसा ही एक केस हमने छोटा शकील का और छोटा राजन का भी सुना था, बैंकॉक वाला, जो मैंने आपको पूरा डिटेल में बताया था। और ये वाला जो किस्सा है जिसमें jamim shah होता है, तो इसमें सोचिए babloo srivastava ने कितना दिमाग लगाया और कितना वेल कनेक्टेड था babloo srivastava Nepal में। तो babloo srivastava ने जो हॉस्पिटल है उसमें एक पेशेंट भर्ती कराया और फिफ्थ फ्लोर पे उसको एक प्राइवेट रूम दिया। और जो वो पेशेंट था वो कोई पेशेंट नहीं था, कुछ नहीं था, वो एक क्रिमिनल था और babloo srivastava का मुखबिर था। पांचवी मंजिल पे जो घर, आई मीन पांचवी मंजिल पे हॉस्पिटल में जो रूम लिया था, प्राइवेट रूम, वो वैसा लिया था कि जहां से jamim shah का घर दिखे। उसके बाद babloo srivastava एक और चीज करता है इसमें कि एक से दो लोग जो हैं उसके घर के आगे आ, खड़ा कर देता है। आप, आप किसी के घर के आगे ऐसे व्यक्ति सीधे खड़े कर दोगे नजर रखने के लिए तो सस्पिशियस हो जाएगा। तो उसने जो दो, एक दो लोगों को जो खड़ा किया वो किसी को फल बेचने वाला यानी फ्रूट सेलर, वेजिटेबल सेलर या फिर भिखारी बना के खड़ा किया, जिससे कि उसके आने जाने की नज़र रहे। और साथ ही साथ जो है ये जो नज़र रखी गई वो दो महीने तक रखी गई, लेकिन jamim shah का पूरा मूवमेंट ये लोग ट्रैक नहीं कर पाए। अब दो महीने के बाद इन्होंने और उस पर नज़र रखनी शुरू करते हैं तो ये पता चलता है कि jamim shah जो है ज़्यादातर अपने घर से जो है निकलता है, अपने ऑफिस में जाता है। ऑफिस के बाद जो है ज़्यादातर जो टाइम वो बिताता है वो pakistan की एम्बेसी में बिताता है। तो babloo srivastava ने दो मोटरसाइकिलें चोरी की, मतलब खुद तो चोरी नहीं की, मेरे कहने का मतलब है babloo srivastava ने दो मोटरसाइकिल जो हैं चोरी कराई और उस पर चार लोग रखे, मतलब कि एक चलाने वाला, मोटरसाइकिल चलाने वाला और एक हथियार चलाने वाला। और इसके बीच में मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ किस्सा, क्योंकि इस समय अगर मैं गलत नहीं हूँ जब ये पूरी प्लानिंग हो रही थी jamim shah को मारने की, तो babloo srivastava उस समय जेल में था। तो जब ये जेल में था तो जेल से इतना आ, कोऑर्डिनेशन नहीं हो सकता है। तो कोऑर्डिनेशन के लिए भी इन्होंने एक और तरीका निकाला और इन्होंने अपना एक कंट्रोल रूम बनाया, और वो कंट्रोल रूम बना था बहरीन में। बहरीन में बना था अली बुदेश के यहाँ। तो इसमें जो एक सेंटर ऑफ अट्रैक्शन पर्सन जो निकल के आया वो आया अली बुदेश, जहाँ से पूरा कंट्रोल रूम जो बना वो अली बुदेश के मार्गदर्शन में बना, जिसको babloo srivastava जो है जो भी काम कहना होता था वो अली बुदेश को कहता था, और अली बुदेश जो है वो सब लड़कों को वो इंस्ट्रक्शन पास ऑन करता था। तो babloo srivastava ने दो मोटरसाइकिल चोरी करवाई और चार लोगों को हायर किया गया और उन दोनों के हाथ में बंदूकें दी गई। अब इन लोगों ने यह डिसाइड किया कि जिस दिन जो है jamim shah एम्बेसी के लिए निकलेगा उस दिन हम ख़त्म करेंगे। तो ये लोग रोज़ वेट किया करते थे कि आज निकलेगा, कल निकलेगा, परसों निकलेगा, लेकिन हर दिन वो जो है एम्बेसी नहीं जाता था। वीक में या दस दिन में या बारह दिन में एक बार एम्बेसी जाता था, क्योंकि आईएसआई जो है पूरा कंट्रोल pakistan एम्बेसी के थ्रू करती थी nepal में, आ, इंडिया में कोई भी नकली करेंसी या कुछ भी भिजवाने का। एक दिन jamim shah घर से निकलता है और ये लोग मोटरसाइकिल से उसका पीछा करते हैं, लेकिन किसी वजह से मोटरसाइकिल या तो ख़राब हो जाती है या कुछ हो जाता है, तो जो jamim shah है वो उनकी आंखों से ओझल हो जाता है। तो कंट्रोल रूम जो बहरीन में बना था अली बुदेश के उसमें, तो babloo srivastava उन अरे फ़ोन करके अली बुदेश को बोलता है कि भाई एक काम करो, तुम जो है जितनी जल्दी हो सकता है जो वो मोटरसाइकिल हैं वो मोटरसाइकिल जो है उसके दोनों आ, मतलब उसके घर की तरफ खड़ी कर दो। और जो jamim shah का जो घर था वो घर ऐसा था कि उसके दो साइड रोड थी, मतलब एक ये घर है और उसके दोनों साइड रोड हैं। तो वहाँ पे एक एक मोटरसाइकिल इन्होंने खड़ी करवा दी कि अगर वो जैसे ही आएगा, उसको कहीं से भी आएगा, उसको वहीं ख़त्म कर देंगे। लेकिन वो आने में लेट हुआ या नहीं आया उस दिन, ये बात हो गई। एक बार फिर निकलता है और ये लोग आगे बढ़ते हैं, ये बस बार मोटरसाइकिल पीछा करते हैं और मोटरसाइकिल पीछा करती है तो देखती है कि जो jamim shah की जो गाड़ी है वो खड़ी है pakistan एम्बेसी में। और jamim shah वापस निकलता है अपने आ, pakistan एम्बेसी से अपनी गाड़ी में बीच जा रहा होता है। तो जो मोटरसाइकिल वाले होते हैं वो उसको बीच में ही रोक के गोलियां मार देते हैं आपकी जापान और फ्रांस एम्बेसी के पास में। तो ये एक तरीके से पूरी जो प्लानिंग ख़त्म करने की की गई वो मोटरसाइकिल के बेस की मोटरसाइकिल होगी, चोरी की मोटरसाइकिल होगी, लोग गोलियां चलाएंगे और सीधे निकल जाएंगे, कोई पकड़ में नहीं आएगा।
उसके बाद जब ये गोली हो जाती है, वो मर जाता है, सब कुछ हो जाता है, तो पुलिस आती है। अब पुलिस आती है और जब ये मीडिया में चलना शुरू होता है तो इतने में भरत नेपाली का फ़ोन इंडियन मीडिया को पहुंचता है। इंडियन मीडिया को पहुंचता है और भरत नेपाली कहता है कि ये जो काम है, मर्डर हुआ है jamim shah का, वो हमने किया है, क्योंकि वो इंडिया में जो है देशद्रोही काम कर रहा था और हमने जो है देश के प्रति भावना रखते हुए, देशभक्ति की भावना रखते हुए हमने उसको ख़त्म किया है। इसी बीच में छोटा राजन भी कॉल करता है और वो ये कहता है कि ये काम जो है मैंने कराया है अपने लड़कों से nepal में। दूसरी बात, छोटा राजन और भरत नेपाली उस समय दोनों अलग हो चुके होते थे और दोनों अपने आप को जो है प्रूफ करना चाहते थे कि जो हम ये हुआ है वो हमने किया है। पुलिस investigation और होती है। इसी बीच में आ, आपको मैं एक और चीज़ बताता हूँ कि इसी बीच में अली बुदेश भी मीडिया को फ़ोन करके बताता है कि ये हमने किया है। तो पुलिस बड़ी कंफ्यूज होती है कि इसमें कौन-कौन लोग इन्वॉल्व हैं। अब आगे बढ़ते हैं, एक इंटरेस्टिंग चीज़ मैं बताता हूँ आपको इसमें कि इसमें जो मर्डरर्स थे, जो कत्ल जिन्होंने किया था, जो किलर्स थे, जो हायर के हिटमैन थे, वो आज तक नहीं पकड़े गए हैं और उनका असली नाम क्या है वो किसी को नहीं पता है। लेकिन इतना मैं आपको बता सकता हूं कि वो जो किलर्स थे जो पकड़े गए थे वो लखनऊ से गए थे Kathmandu. दूसरी तरफ जब इसमें investigation होती है पुलिस के द्वारा तो बड़े रोचक तथ्य इसमें खुल के आते हैं। पहला रोचक तथ्य मैं आपको इसमें यह बताता हूं कि जो एफआईआर हुई nepal में वो babloo srivastava के नाम से हुई, ना ही उस एफआईआर में भरत नेपाली का, ना ही उसमें छोटा राजन का नाम दिया गया। दूसरी तरफ इसमें जो एक डीएसपी लेवल का आदमी भी अरेस्ट हुआ जिसका नाम है dsp jagdish chand. खैर उसको तो अब जब अरेस्ट होने के टाइम पे उसको सेवा से हटा दिया था, पुलिस की सेवा से हटा दिया था, तो डीएसपी यानी deputy, deputy superintendent of police Jagdish Chand arrest हुए। और जब उसकी फ़ोन कॉल डिटेल्स निकाली गई तो उसमें जो है फ़ोन कॉल डिटेल्स में ये पता चलता है कि मर्डर से पहले कुछ दिन पहले तक जब ये प्लानिंग हो रही थी और सब हो रहा था तो वो dsp jagdish chand जो है वो babloo srivastava के टच में था। अब जो मोटरसाइकिल यूज हुई थी उस मोटरसाइकिल का नंबर था B A one five A eight seven three three. ये वो मोटरसाइकिल थी जो मोटरसाइकिल चोरी की थी और यूज हुई थी jamim shah के मर्डर में। तो ये जो किस्सा है jamim shah का nepal का, तो उसमें ये पता चलता है कि एजेंसी की वॉर जब होती है, खासकर जब दूसरे कंट्री की एजेंसीज जो हैं एक आम आदमी को अपना एक मोहरा बनाती है और उसको दूसरे कंट्री में अनस्टेबलनेस लाने के लिए इकोनॉमी वाइज या किसी भी तरीके से उसको यूज़ करती है थर्ड कंट्री में, और आदमी पैसे के लालच में जो है उनसे उस एजेंसी से जुड़ भी जाता है, खासकर आईएसआई से, और लेकिन उसमें आईएसआई का कोई नुकसान नहीं होता। नुकसान होता है कि उस व्यक्ति का जो जुड़ा होता है, क्योंकि उसके बाद उसके पीछे माफिया पड़ जाते हैं, दूसरे कंट्रीज़ की एजेंसीज पड़ जाती हैं और एक एलिमिनेशन करवा दिया जाता है। तो इसमें बहुत सारी थ्योरीज सामने आई थी कि ये babloo srivastava ने अपने वर्चस्व के लिए किया था। कुछ थ्योरी आई कि babloo srivastava ने अली बुदेश के साथ मिलके ये एजेंसीज के लिए काम किया। कुछ थ्योरी आई कि आ, नहीं, ये आईएसआई से बदला लेने के लिए आ, babloo srivastava को सुपारी दी गई थी आ, और लोगों के द्वारा और माफिया के द्वारा। तो इसमें बहुत सारी थ्योरीज आई, लेकिन जो कहानी मैंने आपको बताई है ये फैक्ट है, ये सच्ची है। जो, जो मैंने बताया बिल्कुल वैसा ही हुआ था कि हॉस्पिटल पे प्राइवेट रूम में एक आदमी को रख के उस पे नज़र रखी गई, फिर सड़क किनारे फ्रूट सेलर और वेजिटेबल सेलर्स को बिठाया गया जिससे उस पे jamim shah पे नज़र रखी जाए, और मोटरसाइकिल पे लोग बिठा के कत्ल करा गया। तो आप ये सोचिए कि जो जितने माफिया होते हैं वो कत्ल करने के लिए जब गैंग वॉर होती है या कुछ भी होता है, वो कितना दिमाग लगाते हैं और कितना पैसा खर्च करते हैं। आगे की कहानी भी हम जारी रखेंगे एक और एपिसोड में, लेकिन मैं जाने से पहले आपसे यही कहूँगा कि कोरोना चल रहा है, अपने घर में रहें और लोगों की सहायता करें जिनको ज़रूरत है, और अपनी फ़ोटोज़ हमें ज़रूर शेयर करिएगा, वीडियोज़ ज़रूर शेयर करिएगा। आप किसी भी की सहायता करते हैं तो हम अपने एपिसोड में ज़रूर दिखाएंगे। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए मैं आपसे लेता हूँ विराम।